जैह हिंद दोस्तों आपका अपने यूट्यूब चैनल टोटल ट्रेन इंफो पर स्वागत है यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और रेल्वे की लेटस्ट अपडेट के लिए नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करें आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 15,82 गोमती नगर नखा जंगल इंटर सिटी एक्स्प्रेस ट्रेन की पूरी जानकारी यदि आप लोगों में से किसी ने इस ट्रेन में सफर किया है तो अपना अनुभव कमेंट बॉक्स में बताएं दोस्तों कई बार वीडियो अप्लोड करन मैंने इस वीडियो में दी हुई है ये ट्रेन गोमती नगर और नखा जंगल स्टेशन के बीच रोजाना चलती है ट्रेन 14 स्टेशनों पर रुकते हुए कुल 325 किलोमीटर की दूरी लगभग 9 घंटे में पूरी करती है इस ट्रेन की ओसत स्पीड 40 किलोमीटर प्रती घंट ये ट्रेन चूटने से आधा घंटा पहले गोमती नगर स्टेशन पर आकर रुक जाती है और सुबह 6 बज कर 10 मिनट पर रवाना होती है इस ट्रेन का पहला हौल्ट 12 बन की जंक्शन स्टेशन है और यहां ट्रेन सुबह 6 बज कर 50 मिनट पर पहुँचती है यहां ट्रेन 2 मि पर पहुचती है, यहाँ ट्रेन दो मिनिट रुपती है, इस ट्रेन का चौथा हॉल्ट कर नेलिगंच स्टेशन है, और यहाँ ट्रेन सुबह साथ बज कर तिरपन मिनिट पर पहुचती है, यहाँ ट्रेन दो मिनिट रुपती है, इस ट्रेन का पांचवा हॉल्ट गोंडा जं पर पहुचती है यहां ट्रेन का आठवा हॉल्ट तुलसीपूर स्टेशन है और यहां ट्रेन सुबह दस बजे पहुचती है यहां ट्रेन दो मिनित रुपती है और यहां ट्रेन सुबह 11 बजकर 36 मिनित पर पहुचती है यहां ट्रेन दो मिनित रुपती है द्रहवा और आखिरी हॉल्ट नखा जंगल स्टेशन है और यहां ट्रेन दो पहर 2 बजकर 15 मिनित पर पहुचती है दोस्तों मैंने इस वीडियो में किराये से संबधित कोई जानकारी नहीं दी है क्योंकि किराया हर स्टेशन से अलग अलग होता है और समय समय पर किराये में बदलाव भी होते रहते हैं इसलिए किराये की जानकारी के लिए आप रेलवे की ऑफिशियली साइट IRCTC.co.in पर देख सकते हैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है दोस्तों यदि आपका इस वीडियो और ट्रेन से संबधित कोई सवाल है तो आप कमेंड बॉक्स में जाकर पूछ सकते हो इसका जवाब जरूर दिया जाएगा यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें और दोस्तों के साथ शेयर करें मुझसे करीब से जुलने के लिए मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना न भूले मेरा इस्टाग्राम अकाउंट है टोडल ट्रेन इंफो आपको कौन सी ट्रेन पसंद है या किस ट्रेन की जानकारी चाहते हैं कमेंड बॉक्स में जरूर बताएं मैं उस ट्रेन का वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा धन्यवाद